नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। एक और mamata banerjee विपक्षी एकता की मीटिंग में शामिल होने के लिए बेंगलुरु पहुंच चुकी है, तो वहीं जिस तरीके से पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के दौरान जिस जो हिंसा हुई थी, तो इसको लेकर के BJP ने बड़ा एक्शन ले लिया है। आपको बता दें कि इस चुनाव के दौरान महिलाओं पर भी काफी ज्यादा हिंसा की गई थी, जिसको मद्देनजर रखते हुए BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पांच महिला सांसदों की एक कमेटी बनाई है, जिसमें वो महिलाएं बंगाल जाएंगी और इस दौरान जो महिलाओं पर अत्याचार किया गया, हिंसा किया गया, उसकी रिपोर्ट बनाई जाएगी और इसे जेपी नड्डा को सौंपी जाएगी। आपको बता दें, दरअसल देखने को मिला था कि जब से पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के डेट का ऐलान हुआ था, तभी से लगातार जो हिंसा थी वो भड़की हुई नजर आई थी। नामांकन के दौरान भी कई सारे कार्यकर्ताओं की हत्या की गई, उन्हें मारपीट किया गया था उनके साथ। और इसी के साथ ही अगर हम चुनावों की तारीखों की बात करें, जिस दिन मतदान हुआ था उस दिन भी भारी तादाद में यह हिंसा देखने को मिली थी। यहां पर तो BJP जो महिला कार्यकर्ता रही थी, महिला उम्मीदवार रही थी, उनके साथ भी बदतमीजी की गई थी। आपको बता दें कि काउंटिंग वाले दिन एक महिला उम्मीदवार जाती है काउंटिंग सेंटर में, उसके साथ बदतमीजी की जाती है, उसके कपड़े तक फाड़ दिए जाते हैं वहां के गुंडों के द्वारा। तो अब इन्हीं चीजों को लेकर के BJP जो है वो एक्शन के मोड में नजर आ रही है और उन्होंने बाकायदा पांच सदस्यीय कमेटी का गठन किया है, जिसमें कि महिला सांसद शामिल होंगी और ये बंगाल में जाकर के अपना रिपोर्ट तैयार करेंगी। तो उधर अगर हम बात पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee की करें तो वो इस वक्त विपक्षी एकता की बैठक में भाग लेने के लिए बेंगलुरु पहुंच चुकी हैं। हालांकि पहले ये कहा जा रहा था कि mamata banerjee शायद इस बैठक का हिस्सा नहीं होंगी, लेकिन वो अब बेंगलुरु पहुंच चुकी हैं और जल्द ही बैठक में भी वो नजर आएंगी। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के ऐलान के बाद और वोटिंग वाले दिन हुई जबरदस्त हिंसा के बाद BJP ने बड़ा कदम उठाया है। पार्टी ने बंगाल में हिंसा के मामले की जांच के लिए BJP सांसदों की एक समिति गठित की है, जो कि पश्चिम बंगाल के हिंसा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा कर इसकी पूरी रिपोर्ट जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष को सबमिट करेगी। बता दें कि BJP ने पश्चिम बंगाल में हिंसा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करने और हिंसा के दौरान राज्य में महिलाओं के खिलाफ किए गए कथित अत्याचारों पर एक रिपोर्ट सौंपने के लिए पार्टी की महिला सांसदों की पांच सदस्यीय समिति का गठन किया है, जिसमें समिति की संयोजक सांसद सरोज पांडे हैं और इसमें साथ ही जो सदस्य हैं वो रमा देवी, अपराजिता सारंगी, कविता पाटीदार, संध्या राय शामिल हैं। और इसी के साथ ही ये जांच जो है वो जल्द की जाएगी ताकि ये रिपोर्ट जल्द से जल्द BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष को सौंपी जा सके। बता दें कि इससे पहले भी BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पूर्व कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद की अध्यक्षता में चार सदस्यों वाली इस जांच समिति का भी गठन किया था, जो कि हिंसा के मामले की पूरी रिपोर्ट पार्टी अध्यक्ष को सौंप चुकी है। बता दें कि जेपी नड्डा ने पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद को चार सदस्यीय तथ्य खोज समिति का संयोजक बनाया, जबकि उनके साथ सत्यपाल सिंह, रेखा वर्मा और राजदीप रॉय को सदस्य बनाया गया था। वहीं बंगाल दौरे और पंचायत चुनाव हिंसा पर रविशंकर प्रसाद ने कहा कि सांसदों की एक टीम मेरी अध्यक्षता में बंगाल हिंसा की जांच करने गई थी, जहां जाकर हमें पता चला कि लोगों को धमकी दी गई कि नामांकन नहीं करने देंगे, अगर नामांकन हो गया तो प्रचार नहीं करने देंगे, तुम्हारे बच्चों को उठवा लेंगे, प्रचार करोगे तो वोटिंग के दिन वोट नहीं डालने देंगे, अगर जीत गए तो तुमको सर्टिफिकेट नहीं देंगे और अगर सर्टिफिकेट दे दिया गया तो तुमको जबरन TMC में शामिल कर लेंगे। बता दें कि इससे पहले भी रविशंकर प्रसाद ने कहा था कि बंगाल में जो हुआ वो बहुत ही पीड़ादायक और दुखदाई है। एक समिति बनाई गई है और हम वहां जाकर के राज्य की स्थिति की समीक्षा करेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि यह बहुत दुख की बात है कि 40 लोग मर जाते हैं, ये बंगाल में कैसा लोकतंत्र चल रहा है, बाकी विपक्ष दल क्यों शांत है। हम उम्मीद करते हैं कि हमें वहां जाने की अनुमति दी। आपको बता दें, दरअसल ऐलान के बाद से ही राज्य में हिंसा की खबरें आना शुरू हो गया था। इसके बाद 8 जुलाई को वोटिंग के दिन कई जिलों में आगजनी, फायरिंग और मारपीट की घटनाएं हुई थी। उपद्रवी पोलिंग बूथ से मतपेटी तक लेकर के भाग गए थे, मतपेटी पर आग तक लगा दी गई थी। हिंसा में 8 जुलाई को 15 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई थी। इसी के साथ ही ये जो मतदान है वो 2 दिन में करवाया गया था। पहला 8 जुलाई को, जिसमें भारी संख्या में आगजनी और बमबाजी की घटना देखने को मिली थी, जिसके बाद 10 जुलाई को एक बार फिर से वोटिंग करवाई जाती है और उस दिन भी हालात यही रहते हैं। लेकिन कई सारे ऐसे जगह थे जहां पर केंद्रीय फोर्सेस की तैनाती की वजह से मामला कुछ हद तक ठीक रहता है, शांत रहता है, लेकिन उसके बाद से भी लगातार ये जो हिंसा का माहौल था वो जारी था। काउंटिंग वाले दिन भी कई सारे काउंटिंग सेंटर्स के बाहर देसी बम से धमाके किए गए थे, कई सारे कार्यकर्ताओं के साथ मारपीट की गई थी। और यहां तक अगर हम बात BJP उम्मीदवारों की करें तो वहां पर महिला उम्मीदवारों के साथ काफी ज्यादा संख्या में बदतमीजी की घटनाएं देखने को मिली थी, जहां पर महिलाओं के कपड़े तक फाड़ दिए गए थे। तो अब इन्हीं सारे मामले को लेकर के ये जो BJP के द्वारा कमेटी गठित की गई है वो महिला कमेटी बंगाल जाएंगी। वहां पर जिस तरीके से महिलाओं के साथ अत्याचार किया गया है, हिंसा किया गया है, उसकी बाकायदा जांच करेगी, रिपोर्ट बनाएगी और उसे सबमिट किया जाएगा BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पास। फिलहाल इसी के साथ ही अगर हम बात करें तो पश्चिम बंगाल के दो शीर्ष BJP नेताओं ने रविवार को एक चौंकाने वाली भविष्यवाणी करते हुए राज्य के सियासी पारा को काफी ज्यादा बढ़ा दिया है। दरअसल बंगाल के दो BJP सांसदों ने रविवार को यह दावा किया है कि राज्य में mamata banerjee के नेतृत्व वाली वर्तमान TMC सरकार अगले पांच से छह महीने के भीतर गिर जाएगी। दरअसल उत्तर 24 परगना जिले के बनगांव निर्वाचन क्षेत्र से BJP के लोकसभा सदस्य और केंद्रीय बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग राज्य मंत्री शांतनु ठाकुर ने अपनी भविष्यवाणी के पीछे तर्क बताया है कि वो बिना गारंटी के ये बातें नहीं कह सकते। उनका कहना है कि मैं गारंटी दे सकता हूं कि वर्तमान राज्य सरकार पांच छह महीने से अधिक नहीं चलने वाली। साथ ही ठाकुर द्वारा ये भविष्यवाणी करने के कुछ ही घंटों बाद पश्चिम बंगाल में BJP के प्रदेश अध्यक्ष ने भी यही दावा किया है। सुकांता मजुमदार, उनका कहना है कि इसी तरीके का जो विचार है वो उनके दिमाग में है और आने वाले पांच से छह महीने के भीतर किसी भी समय TMC की सरकार गिर सकती है। और ये तो सभी को पता है कि राज्य में किस तरीके से mamata सरकार काम कर रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि ये निर्वाचित विधायकों के समर्थन के कारण है। ये संभव है कि कभी भी विधायकों का एक समूह अपना समर्थन वापस ले ले और सरकार गिर जाए। उनके मुताबिक एक निर्वाचित राज्य सरकार के गिराए जाने की एक और संभावना है। BJP नेता सुकांता मजुमदार ने बताया कि मान लीजिए कि कोई जन आंदोलन है और दबाव के कारण विधायकों का एक समूह इस्तीफा दे देता है तो ये एक और संभावना हो सकती है। साथ ही उन्होंने कहा कि राजनीति में कोई भी संभावना कभी भी सामने आ सकती है। आपको बता दें कि जिस तरीके से बंगाल में हिंसा हुई है, हालांकि इसको लेकर के तमाम विपक्षी दलों ने चुप्पी साध रखी थी, लेकिन लगातार Congress के जो सांसद रहे अधीर रंजन चौधरी, उन्होंने इस बात को लेकर के आवाज उठाई थी और उनका बार-बार कहना था कि पश्चिम बंगाल में जो हिंसा हुई है उसमें कई सारे Congress के कार्यकर्ता घायल हुए हैं, लेकिन ये जो चीजें हो रही हैं वो mamata banerjee की वजह से ही हो रही है। आपको बता दें कि जब नामांकन के दौरान भारी संख्या में हिंसा देखने को मिली थी तब kolkata high court ने भी mamata सरकार को फटकार लगाई थी और उन्होंने साफ तौर से ये कहा था कि जब इतनी ही हिंसा राज्य में करनी है और राज्य सरकार अपने नागरिकों को लेकर के सुरक्षा के माहौल में नहीं है तो आखिर ये चुनाव करवाना ही क्यों है। तो इस तरीके से फटकार भी mamata सरकार को लगी थी। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।